नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है KomalsKitchen में। और आज मैं बनाने वाली हूँ स्वीट डिश और उसमें कुछ डिफरेंट सा मैं डालने वाली हूँ। ये चावल की खीर है जिसमें हम शक्कर नहीं कैरेमल से बनाने वाले हैं। ये हमारी इस स्वीट डिश की विशेषता है क्योंकि हमेशा खीर में शक्कर डलती है, लेकिन हमारी खीर में कैरेमल डलने वाला है, इसलिए मैंने आप तैयारी करके रखी है। और अब हम खीर बनाना शुरू करते हैं, जिसके लिए चाहिए हमें आधा लीटर दूध, एक छोटी कटोरी चावल, घी, आधी कटोरी शक्कर और नट्स अपनी इच्छा के अनुसार डाल सकते हैं, और इलायची। पैन हमने गरम करने के लिए देखिए रख दिया है। उसमें सबसे पहले हम एक चम्मच घी डालेंगे। देखिए घी गरम हो गया है, उसमें हम पहले इलायची डालेंगे। इलायची को अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए उसमें हम नट्स डाल रहे हैं। सिर्फ बादाम डालना है, किशमिश को हमें भूनना नहीं है। ये देखिए हमारे बादाम बहुत भून चुके हैं, वो गुलाबी हो चुके हैं, उसे हमें बर्तन से निकाल रहे हैं। ये देखिए हमें बादाम भून चुके हैं और इलायची हम दोनों को निकाल दे रहे हैं। उसके बाद हम इस घी में राइस डालेंगे। राइस डालने के बाद इसे अच्छे से भूनना है। ये देखिए इसे भूनने के बाद, थोड़ा भूनने के बाद इसमें हमें दूध डालना है और दूध को गाढ़ा होने तक हमें चलाना है। ये देखिए अच्छे से खुशबू आ रही है। जब भी आप स्वीट डिश बनाएं तो कोशिश कीजिएगा घी में बनाने की, क्योंकि स्वीट डिश का स्वाद घी में बनाने से दुगना हो जाता है। ये देखिए हमारे चावल भुन चुके हैं। उसमें हम धीरे धीरे दूध डालेंगे चलाते हुए, ताकि हमारे नीचे चावल जमे ना, नीचे लम्स ना पड़े। ये देखिए मैंने ये दूध डाल दिया है। अब इसे कम से कम पंद्रह से बीस मिनट तक पकाना है और कंटिन्यू चम्मच चलाते जाना है। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए मेरी खीर खाड़ी हो चुकी है। अब हम इसमें नट्स डालने वाले हैं, किशमिश और बादाम, और इसे अच्छे से मिक्स करना है। देखिए मैं इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। ये गाढ़ा हो चुका है क्योंकि रखने के बाद आधे घंटे बाद और ये सूख जाएगी, इसलिए इसका दूध थोड़ा सा बचाना रखना पड़ता है, नहीं तो बहुत थिक अच्छी नहीं लगती है। इसे हम गैस से उतार रहे हैं। अब हम एक और पैन रख रहे हैं, उस पैन में हमें कैरेमल बनाना है। उसके लिए मुझे आधी कटोरी शक्कर डालनी है खाली पैन में, उसमें पानी नहीं डालना है। कंटिन्यू चलाते रहना है, चलाते रहना है। तो जब ये अच्छा सा मिक्स हो जाएगा तब इसमें थोड़ा सा तीन से चार चम्मच पानी डालना है। ये देखिए ये अच्छे से मिक्स हो रहा है हमारा। इसे दो से तीन चम्मच से ज्यादा पानी नहीं डालने वाला है। दो से तीन चम्मच से पानी डाल रही हूँ और इसे चलाते रहना है कंटिन्यू जब तक ये ब्राउन ना हो जाए। कंटिन्यू इसे चलाते रहिएगा, नहीं तो ये बैठ जाएगा तलवे में।
पिघलना चालू हो गई है। कंटिन्यू इसे चलाते रहिएगा, एक मिनट भी इसे छोड़ना नहीं, नहीं तो ये तलवे में चिपक जाएगी। ये देखिए, ये शक्कर पिघलना शुरू हो गई है हमारी। कंटिन्यू एक हाथ से चलाते रहिए। अभी से ही थोड़ा सा हल्का सा ब्राउन होना शुरू हो गया है। इसमें पाँच से सात मिनट लगेंगे कंप्लीट ब्राउन होने में। हमारा कैरामल बन के तैयार हुआ है और हम kheer भी बाजू में रख दिए ताकि कैरामल तुरंत उसमें डालते जाना है और kheer में मिक्स करते जाना है। ये देखिए दोस्तों, मैं इसमें कैरामल डालती जा रही हूँ और एक हाथ से मैं चलाती जा रही हूँ। ये देखिए, ताकि इसके लम्स ना पड़े, वो अच्छे में मेल्ट हो जाए। ये जम जाता है तुरंत। इसे अच्छे से कंटिन्यू चला।
दोस्तों, मेरी चावल की ये kheer बनकर तैयार हो चुकी है। मैंने इसकी प्रेजेंटेशन के लिए कैरामलाइज शुगर का यूज़ किया हुआ है, जो मैंने आपको अपने इस वीडियो में बनाना दिखाया है। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो और ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। इसे प्लीज़ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा।